जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आखिर हम लोग कैसे पढ़ें गणित के और गणित के प्रश्न कैसे आए थे लास्ट ईयर प्रधानमंत्री यशस्वी योजना में, तो इसको आज समझ के हम लोग आज एक चैप्टर में स्टार्ट करने जा रहा हूं। कल मैंने आ, कुछ अलग तरीके से कुछ प्रश्नों को सामाजिक अध्ययन के बताया था, आप लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं। तो गणित के तो ऐसे मैंने ढेर सारे प्रश्न लास्ट ईयर के सॉल्व करके बताए हुए हैं। आज मैं आपको समझ देने जा रहा हूं कि कहां से प्रश्न आ रहे हैं और इस बार कहां से आ सकते हैं, ठीक है। तो चांसेस पूरे रहेंगे कि जो मैं प्रश्न आज बताऊंगा आपके एग्जाम में बच्चों ज़रूर आएंगे। कई बच्चे दो तीन मिनट देख के पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, सोचते हैं कि शायद अच्छा नहीं है, तो बच्चों अपना नुकसान कर रहे हैं। काफ़ी प्रश्न मेरे बच्चों श्रेष्ठा में मैंने बताया वो प्रश्न आए, केवल बच्चों वीडियो के जरिए बच्चों ने सौ में से साठ सवाल सही किए, ठीक है। काफ़ी बच्चों ने तो किताब छोड़ के वीडियो ही देखा। तो ये बच्चों देखिए आपको स्टार्ट कर रहा हूँ, ये देखिए इसका हिंदी वर्जन है आपके सामने और ये इंग्लिश वर्जन है। तो पहला प्रश्न जैसा आपको दिख रहा होगा कि ये मोबाइल फ़ोन वार्षिक दर से घटता है तो उसका मूल्य क्या होगा, तो ये आया है बच्चों चैप्टर नंबर एट से। अभी मैं चैप्टर भी आपको दिखाऊंगा कहाँ कहाँ से आ रहे हैं। अब ये देखिए एंगल्स का है, ये आया है चैप्टर नंबर फोर से। अब ये वाला देखिए वर्गमूल का है, स्क्वायर रूट का है, यहाँ पे भी इंग्लिश मीडियम वाले भी बच्चे देख सकते हैं, कुछ क्वेश्चंस ऊपर नीचे हैं इसमें, ठीक है, लेकिन आगे पीछे थे, सेट के ऊपर डिपेंड करता है बच्चों, इसलिए आगे पीछे थे, ठीक है। तो मैं हिंदी से ये क्वेश्चंस दिखा दे रहा हूँ, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे ये देखिए जो बुक है ऑलरेडी मैंने बताई हुई है, लिंक ये फ्लिपकार्ट और अमेजोन सब पे उपलब्ध भी है बच्चों, ठीक है। तो अब मैं हिंदी वाले से ही दिखाता रहूँगा क्योंकि फिर मिक्सअप से बच्चों काफ़ी टाइम लगेगा, ठीक है। अब ये देखिए ये जो प्रश्न है ये वर्ग वर्गमूल का है, ये प्रायिकता का है, तो प्रायिकता आपका पार्ट सोलह में आएगा, ठीक है। और ये आपका जो प्रश्न पाँच है बच्चों, प्रश्न पाँच ये आएगा आपका, अच्छा पाठ दस से आएगा। फिर ये प्रश्न छः जो है वो पाठ ग्यारह से आएगा, सातवां सोलह से आएगा, छठा आपका जो आठवां है वो आपका पाठ नौ से आएगा। वैसे ही आपके बच्चों पाठ नौ वाला आठ से आएगा, ये दसवां प्रश्न जो है पाठ दस से आएगा, ग्यारहवां जो प्रश्न है वो ग्यारहवां प्रश्न जो है आपका वो आपका आएगा पाठ सात का है, ठीक है। तो वैसे ही और प्रश्न बारह हो गए, तेरह हो गए, चौदह हो गए, ये सब अलग अलग पाठों से हैं। चौदहवां जो है नौवें पाठ से है, पंद्रहवां जो है वह बच्चों छठे पाठ से है, ठीक है। और सोलहवां जो है आपके नौवें पाठ से है, और आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आपका छठे पार्ट से है। बीस और बाईस देख लीजिए, ट्वेंटी और ट्वेंटी टू, ठीक है, ट्वेंटी और ट्वेंटी टू, ठीक है, ये आपका है फिफ्टीन चैप्टर से। ट्वेंटी फोर है आपका बच्चों फर्स्ट चैप्टर से, ट्वेंटी फाइव भी है आपका बच्चों फर्स्ट चैप्टर से। क्वेश्चन थर्टी है बच्चों आपका चैप्टर नंबर टू से। एक चीज़ मैंने देखा कि यहाँ पर कुछ टॉपिक जो हैं दूसरे मतलब छुए नहीं गए हैं या तो कम आए हैं। तो बच्चों यही होगा। देखिए ये आपका सिलेबस है, इंग्लिश और हिंदी दोनों बच्चे देख लें ध्यान से, उनको काफ़ी दिक्कत रहती है इंग्लिश और हिंदी साथ में। तो देखिए पहला जो टॉपिक है परिमेय संख्या। परिमेय संख्या से काफ़ी प्रश्न आए हैं और इस बार भी मुझे लगता है दो प्रश्न जरूर आएंगे। अगर आप चैप्टर वाइज तैयारी करेंगे बच्चों तो मेरे ख्याल से, और ये जान लीजिए बहुत कठिन प्रश्न नहीं है, कठिन प्रश्न में दो तीन थे जो कि आपको चाहिए होगा। जो सामान्य बच्चे हैं जिनकी गणित आ, कैसी भी हो वो कर लेंगे, अगर कॉन्सेप्ट आपने वीडियो देख के अगर समझ लिया तो आप कर ले जाएंगे। एक चर वाले रैखिक समीकरण यानी कि linear equation in one variable, understanding quadrilaterals, चतुर्भुजों को समझना, प्रायोगिक ज्यामिति, आंकड़ों का प्रबंधन, वर्ग और वर्गमूल, घन और घनमूल, राशियों की तुलना, ये सभी टॉपिक से आए हैं। ठीक है, राशियों की तुलना से ये कंपेयरिंग कंपेयरिंग क्वांटिटीज से कुछ ज़्यादा ही प्रश्न आए हैं, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज। अब इसमें आपको करना क्या है, जो टॉपिक आपको पढ़ना है, अगर बच्चे आप लोग जिस टॉपिक को सबसे ज़्यादा कमेंट करेंगे कि नहीं सर ये चैप्टर पढ़ा दीजिए, तो मैं बच्चों को पढ़ा दूंगा। ये देखिए आपको बताना चाहूँगा, ये टॉपिक मैंने अच्छे से पढ़ाया हुआ है, वर्गमूल पढ़ाया हुआ है, घनमूल पढ़ाया हुआ है, इसकी भी कुछ टॉपिक्स मैंने पढ़ाई हुई हैं, घातांक का बहुत ज़्यादा सवाल मैंने कराया हुआ है, ठीक है, गुणनखंड, ये सब सब मैंने कराया हुआ है अच्छे से। सवाल तो मैंने देखिए सभी टॉपिक के कराए हुए हैं, लेकिन आज मैं जो सोच रहा हूँ आपके चतुर्भुजों को समझना, ये क्योंकि बहुत ही आसान होता है, अगर आपने समझ लिया अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल्स तो आप आसानी से प्रश्नों को कर लेंगे। और सवाल देखिए किस किस तरह के आए हैं ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ठीक है, सबसे बड़ी बात है कि आप pm yasasvi yojana में इससे प्रश्न आए हैं, आइए इसको समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है बच्चों, ये टॉपिक से प्रश्न पिछली बार ना के बराबर आया था, मतलब नहीं आया था। मैं जो चौथा टॉपिक आपको बता रहा हूँ प्रायोगिक ज्यामिति, ठीक है, और ये देखिए श्रेष्ठा का पेपर है। अगर प्रधानमंत्री यशस्वी योजना में आएंगे प्रश्न इस बार तो कैसे आएंगे और क्या कर सकते हैं, तो मैं जो आज बताने वाला हूँ मैं उसमें कंफर्म हूँ बच्चों कोई ना कोई सवाल आपके अवश्य आएंगे। ठीक है, तो आइए समझिए। ये देखिए ये इस बार का पेपर है और ये लास्ट ईयर का, दोनों को मैंने हल करके अपने चैनल पे बच्चों बताया हुआ है। ठीक है, तो इंग्लिश और हिंदी मीडियम वाले बच्चे दोनों देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दोनों तरह के प्रश्न हैं। अब देखिए जो मैं टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ उससे खोजूँ कि उससे प्रश्न आए कहाँ। हाँ, ये एक देखिए पहला प्रश्न मिला, ठीक है, पहला प्रश्न मिला आपके सामने। ये देखिए प्रश्न कह क्या रहा है, दिए गए समानांतर चतुर्भुज में अज्ञात कोण ए बी सी का क्रमशः मान क्या होगा। ये देखिए एक 60 डिग्री दे, दे दिया है और A angle B angle C का मान पूछ रहा है। ठीक है, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है। आप अगर घबरा जाएंगे तो आपके सवाल बच्चों नहीं आ पाएंगे। ठीक है, तो ये देखिए एक क्वेश्चन इस तरह का आया, तो ऐसे ही आएंगे आसान से, बस आपको कॉन्सेप्ट लेकिन क्लियर होना चाहिए। अब देखिए ये भी उसी से है, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा नहीं, मैं क्योंकि अभी पढ़ाने जाऊंगा बच्चे, सब बच्चे सोचेंगे अरे सर का तो ये बोरिंग लग रहा है, ये सर क्यों बता रहे हैं कि वर्ग के विकर्ण बराबर होते हैं, आयत के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं, सम, सम चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं, समानांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, सम चतुर्भुज के विकर्ण बराबर होते हैं। अब option A B D B C E A C D C D कौन से सही है? अगर आपका कॉन्सेप्ट ही नहीं क्लियर होगा तो भैया तुक्का मारना होगा। और ये है आसान सा सवाल, इसी पर बेस होके सवाल आने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपने एक पेपर देखा 2023 वाला। बच्चों अगर जैसे आप वीडियो देखेंगे आपको अच्छा अच्छा लगेगा, आपके काम का होगा तभी तो मैं बताऊंगा। देखिए ये इसमें भी वही चीज़ें हैं, गणित के 30 प्रश्न, विज्ञान के 20 प्रश्न, सामाजिक अध्ययन के 25 प्रश्न, जीके के 25 प्रश्न, यही आपके पीएमएसएसबी का है पूरा। क्योंकि बच्चों एनटीए ही दोनों एग्जाम को लेता है। कई बच्चे सोचते हैं अरे हमसे श्रेष्ठा से क्या मतलब। अभी देखिए इसमें कौन सा आया है क्वेश्चन, इस वाले में ये देखिए ये आया है रोम्बस का आपका, ठीक है। अब इसमें कथन कारण का अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा क्या आप इसको कर पाएंगे? देखिए यहाँ देखिए दिया हुआ है अभिकथन, सम चतुर्भुज एक सम बहुभुज है, ऐसा बहुभुज जिसकी सभी भुजाएं और कोण बराबर हों सम कहलाता है। कौन सा कथन सही है? कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा तो आप कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह के प्रश्न आ रहे हैं, आज मैं इसी टॉपिक को आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। अब बच्चों ये देखिए ये आपका टॉपिक है चतुर्भुजों को समझना, अंडरस्टैंडिंग क्वाड्रिलेटरल्स। तो जब भी देखिए फिगर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ये देखिए एक और प्रश्न आया हुआ है इसी पे, ठीक है। ये देखिए दिया हुआ है कि दी गई आकृतियों में से कौन सा बीजीय व्यंजक प्रदर्शित करता है, लेकिन आकार जो है चतुर्भुज, समानांतर चतुर्भुज, बहुभुज, वर्ग, आयत, समचतुर्भुज, ये सब दिए हुए हैं। अगर आप पहचानेंगे नहीं तो भाई सवाल कैसे होगा, ठीक है। अब बच्चों देखिए जो चीज़ें लाल में है बस आपको उसको समझना और कुछ नहीं करना। मैं पूरी बुक नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि बोरियत भी हो जाएगी। ये देखिए जैसे समतल किसको कहते हैं, समतल या प्लेन सरफेस एक प्रतिरूप है, ठीक है। जब आप कागज़ में पेंसिल को हटाए बिना बिंदुओं को आपस में जोड़ते हैं तो आप एक समतल वक्र यानी कि प्लेन कर्व प्राप्त करते हैं, ठीक है। और केवल रेखा खंडों से बना सरल बंद वक्र जो है वो पॉलीगन कहलाता है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो है वक्र जो बहुभुज है, ठीक है, ये ये बंद है, वक्र जो बहुभुज नहीं है। तो चित्र के आधार पर आप देख लीजिए कि बहुभुज में कौन सा फिगर नहीं आएगा। इसी पर आधारित प्रश्न सिंपल आ जाएंगे, लेकिन ना जानने की वजह से आप नहीं कर पाएंगे बच्चों। बच्चों ये तो है सिंपल, लेकिन इसको समझना ज़रूरी है। त्रिभुज तीन भुजाओं से ट्रायंगल कहते हैं, चार भुजाओं को चतुर्भुज कहते हैं, पांच को पंचभुज कहते हैं, इंग्लिश में यहाँ लिखा हुआ है पेंटागन, ठीक है। वैसे ही छह भुजाओं को षड्भुज, सप्तभुज, अष्टभुज, नौभुज, ठीक है, दस भुज, ठीक है, अगर असंख्य भुजाएं हों तो एन भुज, एन गोन, एन गोनल, ठीक है, तो एन गोन लिखेंगे इसको। और ये विकर्ण आपको पता ही है, जो अपोजिट साइड्स को हम जाके मिलाते हैं तो किसी बहुभुज का विकर्ण उसके किन्हीं दो शीर्षों यानी कि आसन्न शीर्षों को छोड़कर जोड़ने से प्राप्त रेखाखंड होता है। ठीक है, तो यहाँ जितने भी दिख रहे हैं ये सब क्या है आपके डायगोनल है यानी कि विकर्ण है। अब ये देखिए, इसको समझना जरूरी है इन शब्दों को कि एक बंद वक्र में अभ्यंतर और बहिर्भाग का क्या अर्थ होता है। तो इंटर जो अंदर का भाग है वो इंटीरियर हो गया बच्चों, अभ्यंतर हो गया। कोई भी चित्र बना है उसके बाहर के भाग को हम बहिर्भाग कहते हैं। ठीक है, बह, ब, बाहर से बहिर् समझ जाइए, अभ्यंतर को अंतर, अंदर की तरफ समझ जाइए। ठीक है, तो इस ये शब्द आएंगे, अगर आप नहीं जानते रहेंगे आसान सा प्रश्न नहीं हो पाएगा। अब देखिए चित्र आधारित था, चित्र आधारित ये भी है, सवाल आ सकता है इसमें से कौन सा उत्तल या अवतल बहुभुज है। ठीक है, तो उत्तल को कॉन्वेक्स कहते हैं और अवतल को कॉनकेव कहते हैं बच्चों। ठीक है, जो बंद आकृति अंदर की तरफ हो केवल वो आपकी उत्तल है। उत्तल लेंस और अवतल लेंस तो आपने पढ़ा ही है, दर्पण भी पढ़ा है, तो उस आधार पे भी आप समझ के इसको चल सकते हैं। और ये वाला देखिए आपकी जी जितनी आकृतियां हैं ये अवतल बहुभुज है। ठीक है बच्चों, इस पॉइंट को भी समझना बहुत ही ज़रूरी है, सम तथा विषम बहुभुज, रेगुलर एंड इरेगुलर पॉलीगन्स। अब देखिए सम बहुभुज में होता क्या है, समभुज मतलब कि जितनी भी भुजाएं होंगी, जितने भी साइड्स होंगे वो इक्वल होंगे। समकोणिक मतलब कि जितने भी कोण होंगे वो भी बराबर होंगे। एग्जाम्पल आपका बेस्ट एग्जाम्पल है बच्चों स्क्वायर यानी कि वर्ग, उसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं तथा सभी कोण भी बराबर होते हैं, इसलिए उसको क्या कहते हैं, रेगुलर पॉलीगन कहते हैं। ठीक है, तो अब आइए चीज़ों को समझें कि कौन से रेगुलर हो सकते हैं, मतलब कि कौन से सम बहुभुज हो सकते हैं, कौन से विषम बहुभुज हो सकते हैं। तो ये देखिए इसमें क्या है, त्रिभुज है, सभी भुजाएं बराबर है, सभी कोण बराबर है, तो ये क्या है, एक समबहुभुज है। ये देखिए वर्ग है यानी कि स्क्वायर है, सभी भुजाएं बराबर है, सभी कोण नब्बे नब्बे अंश के हैं, इसके तो साठ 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 हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी क्या है, ये समबहुभुज है। यहीं पे देखिए त्रिभुज देखिए, समकोण त्रिभुज है यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल है, ये 90 डिग्री, बाकी के एंगल अलग अलग हैं, तो ये आपका रेगुलर पॉलीगन नहीं हो सकता। शब्दों को यहाँ आपको समझना है, समबहुभुज या रेगुलर पॉलीगन होता क्या है। ठीक है, वैसे ही देखिए ये आपका रेक्टेंगल है यानी कि आयत है, तो ये भी यहाँ पर देखिए ये इससे बराबर है, ये इसके बराबर है, लेकिन कोण बराबर है। कोण यहाँ पर क्या है, नब्बे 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 सब है, लेकिन भुजाएं बराबर नहीं है। तो अभी हमने क्या देखा था, समबहुभुज के लिए क्या नियम था, एक तो सभी भुजाएं बराबर होने चाहिए, सभी साइड्स बराबर होने चाहिए, साथ में सभी जो एंगल्स हैं, कोण हैं, वो बराबर होने चाहिए। ठीक है, तो इस कंडीशन में देखिए ये ये वाला ट्रायंगल नहीं होगा, त्रिभुज होगा, ये वाला आयत नहीं होगा। ठीक है, इसी तरह से ये ये नहीं होंगे, और जो होंगे आपके सामने देखिए ये प्रदर्शित किया गया है। एक बराबर मतलब डंडी एक जैसी खींची है, परीक्षा में भी अगर ऐसे आ जाए कि एक एक डंडी सब में खींची है तो जान लीजिए सभी भुजाएं बराबर है। कहीं अगर दो बार दे दिया है तो जान लीजिए वो भुजा उसके बराबर नहीं होगी। वही कोणों के साथ भी होता है बच्चों।
इस टॉपिक से प्रश्न कहीं पे भी आ सकता है। अभी मैंने चैप्टर को बीच में ही छोड़ा है क्योंकि अगर आपको पसंद आएगा तभी तो मैं आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है। अगर कई बच्चे कमेंट करते हैं नहीं सर पूरे चैप्टर को कंप्लीट करा दीजिए, कॉन्सेप्ट पूरे क्लियर करा दीजिए, तब देखिए काफ़ी प्रश्न हैं जो कि आ सकते हैं आपके एग्जाम में और जिसे बताया जा सकता है, ठीक है। अगर आप कहेंगे, क्योंकि इसको सम, समझने के लिए भी आपके कॉन्सेप्ट की आवश्यकता होगी, तो एक फॉर्मूला बेस में आपको प्रश्न बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद जैसा आपका कमेंट रहेगा वैसा मैं काम करूँगा। अब ये देखिए सवाल आपके सामने है कि एक उत्तल बहुभुज, अभी हमने जस्ट देखा अवतल और उत्तल बहुभुज जिसकी सात भुजाएं हैं उनके कोणों का जोड़ होगा। भाई जो भुजाएं हैं, जो साइड्स हैं वो कितने हैं, वो हैं आपके सेवन, ठीक है। तो पूछ रहा है कि जो उनके एंगल्स होंगे उनका सम कितना होगा, जो टोटल एंगल्स होंगे अंदर जो बनेंगे वो कितना होगा। ये हेप्टागन है, क्या है, हेप्टागन है। तो बच्चों आपको बताना चाहूंगा कि भुजाएं यहाँ सात हैं तो n बराबर यहाँ जो मान हो गया n का, जो भुजा की संख्या है वो सात हम ले लेंगे। और बहुभुज के आंतरिक कोणों का योग, जो बहुभुज जो पॉलीगन्स होते हैं उसके इंटीरियर एंगल्स, उसके इंटीरियर एंगल्स का जो सम होता है उसका जो फॉर्मूला है बच्चों वो होता है n माइनस टू गुणे वन एट्टी। बस देखिए अगर ये आपको फॉर्मूला याद होगा तो आसान सा एक नंबर आपको बस इस इस आधार पर मिल जाएगा। इसलिए बार बार कह रहा हूं, अगर आपको समझना हो तो आप जरूर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा बच्चों। अब हमें करना क्या है, n का मान यहाँ सेवन भर दें, seven minus two into one eighty, सात में से दो घटा दीजिए पाँच, यानी कि एक सौ अस्सी गुणे पाँच, five zero zero five eight ज़ा फोर्टी का फोर, फाइव वन ज़ा फाइव, नाइन हंड्रेड। तो भाई देखिए नाइन हंड्रेड किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर ए में है बच्चों। बच्चों आज का अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। Thank you, thank you very much.